Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आप सभी को तीज की हार्दिक शुभकामनाएं। आज हम बनाने जा रहे हैं कजरी तीज स्पेशल सत्तू के लड्डू। कजरी तीज भी इसे बोला जाता है या फिर इसे सातू वाली तीज भी बोला जाता है। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपके यहाँ ये सातू वाली तीज या फिर कजरी तीज को क्या बोला जाता है। तो फ्रेंड्स, आज जो हम बनाने जा रहे हैं सत्तू बनाने जा रहे हैं गेहूँ का। gehun ke Aate का आज हम सत्तू बनाएंगे तीज के लिए, तीज की पूजा के लिए। आप मुझे कमेंट कीजिएगा कि आपके यहाँ तीज की पूजा किस प्रकार से की जाती है या फिर आप किस प्रकार से सत्तू बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो मैंने बनाया है, जैसे कि मैंने बताया गेहूं के आटे का बनाया है। आप चाहे तो बेसन या फिर मैदा से भी बना सकते हैं। तो दोनों ही रेसिपी मैंने इसी चैनल पर डाली है, तो वो भी देख सकते हैं। तो चलिए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने कढ़ाई के अंदर डाल दिया है आधा बाउल देसी घी। अब घी को बहुत ही अच्छे से गर्म होने देना है। जब ये अच्छे से गर्म हो जाए, अच्छे से मेल्ट हो जाए, तब हम इसके अंदर डाल देंगे गेहूं का आटा। तो ये जो गेहूं का आटा मैंने लिया है, डेढ़ कटोरी ले लिया है, आप कम ज़्यादा रख सकते हैं। और फिर गेहूं का आटा डालने के बाद हम अच्छे से इसकी सिकाई करेंगे। लगातार चलाते हुए इसकी सिकाई करेंगे और जैसे जैसे सिकने लगेगा तो बहुत ही अच्छी खुशबू भी आने लगेगी और बीच बीच में घी हम इसमें डालते रहेंगे। तो पहले मैंने कम ही डाला था, आधा बाउल जैसे डाला है। तो फिर से वापस से मैं इसके अंदर डाल रही हूँ तीन छोटे चम्मच वापस से देसी घी। घी से ये बहुत ही कमाल का बनेगा, तो घी में आप बिल्कुल भी कंजूसी नहीं कीजिएगा। फिर से घी डाल के अच्छे से लगातार इसे चलाते रहना है। इसकी जो सिकाई है हमें लो फ्लेम पे ही करनी है। हाई फ्लेम पे हम बिल्कुल भी इसे नहीं सेकेंगे, वरना ये बिल्कुल भी अच्छे से नहीं बनेगा, बिल्कुल कच्चा कच्चा सा लगेगा और ऊपर से लगेगा कि ये अच्छे से पक चुका है। तो लो फ्लेम पे अच्छे से मैंने इसे सेक लिया है। जब तक सेकेंगे जब तक कि इसका जो कलर है गोल्डन ना हो जाए और घर के अंदर बहुत ही अच्छे से इसकी खुशबू ना आने लगे। तो जैसे इसकी सिकाई अच्छे से होने लगेगी तो आपका पूरा जो घर है इसकी सिकाई से महकने लगेगा। तो अच्छे से मैंने इसे सेक लिया है। अब गैस की फ्लेम ऑफ करके इसे ठंडा करेंगे। हल्का इसे ठंडा करेंगे, लेकिन लगातार इसे चलाते रहेंगे क्योंकि इस स्टेज पे हमारी जो ये कढ़ाई है वो गर्म है। हल्का ठंडा होने के बाद हम इसके अंदर चीनी डाल देंगे। तो एक बाउल मैंने इसमें चीनी डाली है, डेढ़ कटोरी मैंने आटा लिया था। और फिर मैं इसके अंदर थोड़ा सा घी और डाल रही हूँ, दो छोटे चम्मच, और अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। आप क्वांटिटी में कम ज़्यादा रख सकते हैं, चीनी भी आप इसमें कम ज़्यादा रख सकते हैं। अच्छे से इसे इस तरह से मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स, आप चाहे तो इस पूरे सत्तू से लड्डू भी बना के तैयार कर सकते हैं, चाहे तो सारे के लड्डू आप इसके बना सकते हैं। पर हमारे यहाँ पूजा के लिए एक बर्तन के अंदर इस तरह से इसे जमा के इसकी पूजा की जाती है और फिर इसे खाया जाता है। तो थोड़ा सा तो मैंने इस तरह से कटोरी में निकाल के इसे जमा के सेट कर लिया है और जो बचा हुआ मिश्रण है उसके हम लड्डू बना लेंगे। तो तीन चार लड्डू मैंने बना के तैयार कर लिए हैं। अब जो मैंने कटोरी के अंदर सेट किया है उसे मैंने अच्छे से डेकोरेट भी कर लिया है। आप चाहे तो इसे सजाएं या चाहे तो बिल्कुल इसे सिंपल भी रख सकते हैं। तो मैंने इस तरह से इसके बीच में एक चांदी का सिक्का रख दिया है और फिर इस तरह से ड्राई फ्रूट से मैंने इसे गार्निश कर दिया है। ये गार्निश करना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे सिंपल भी रख सकते हैं। अब आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपके यहाँ भी कजरी तीज वाली जो पूजा होती है वो इसी तरह से सत्तू बना के की जाती है या नहीं, ये मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और आपको ये आटे की सत्तू की रेसिपी कैसी लगी ये भी मुझे कमेंट कीजिएगा। तो हमारे सत्तू और सत्तू के लड्डू दोनों ही तैयार है। आपको ये सत्तू की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा। चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आप भी बना के इसे एंजॉय कीजिएगा। Thank you so much friends.